भविष्य के सभी अध्यापक साथियों का सरकारी अध्यापक चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, यहाँ पर CTET परीक्षा की हम तैयारी कर रहे हैं और ये है इसमें इसमें हमारा टॉपिक नंबर 22, यानी कि 22 बड़े ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को हम डिस्कस कर चुके हैं, जहां से एक या दो प्रश्न आपकी CTET परीक्षा में पूछा जाता है। केवल एक, एक से दो टॉपिक आपके बचे हैं और आपके CTET परीक्षा के लिए बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र का जो कोर्स है वो कंप्लीट हो जाएगा। आज हम डिस्कस करने वाले हैं प्रगतिशील शिक्षा को। बाल केंद्रित शिक्षा एवं प्रगतिशील शिक्षा दोनों साथ ही इससे प्रश्न पूछे जाते हैं, लेकिन बाल केंद्रित शिक्षा को हम इससे ठीक पहले डिस्कस कर चुके हैं। अभी हम डिस्कस करने वाले हैं प्रगतिशील शिक्षा। इसको इंग्लिश में बोलते हैं प्रोग्रेसिव एजुकेशन। इंग्लिश का वर्ड याद रखना, उसकी स्पेलिंग याद रखना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना हिंदी में इसकी डेफिनेशन याद करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आइए जान लेते हैं प्रगतिशील शिक्षा क्या है। तो जिस तरह बाल केंद्रित शिक्षा का उद्देश्य था बालक का सर्वांगीण विकास करना, उसी तरह प्रगतिशील शिक्षा का भी उद्देश्य क्या है, बालक का सर्वांगीण विकास करना। अब प्रगतिशील शिक्षा की अवधारणा है, ये जो शिक्षण पद्धति है, शिक्षा पद्धति है प्रगतिशील शिक्षा, इसको कौन लेकर आया? तो इसके जो जनक माने जाते हैं वो है दोस्तों जॉन डीवी। याद रखेंगे जॉन डीवी। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भारत में बाल केंद्रित एवं प्रगतिशील शिक्षा की अवधारणा किसने प्रस्तुत की थी, तो वो है गिजू भाई बधेका, ठीक है, याद रखेंगे गिजू भाई बधेका, ठीक है, याद रखेंगे, ठीक है। बाल केंद्रित शिक्षा को भारत में लाने का श्रेय किसको जाता है? गिजू भाई बधेका को। और वर्ल्ड में इसको लाने का, इस शिक्षण पद्धति को लाने का श्रेय जाता है जॉन डीवी को। याद रखेंगे इसमें क्या होता है, बालक के सर्वांगीण विकास पर ज़्यादा बल दिया जाता है। कई सारे प्रयोग इसमें किए जाते हैं, कई सारी विधियां इसमें यूज में लाई जाती हैं, जैसे प्रोजेक्ट विधि, परियोजना विधि, समस्या क्रिया एवं क्रियाकलाप विधि, ये सारी विधियों का प्रयोग इस प्रगतिशील शिक्षा के अंतर्गत किया जाता है। जैसा मैंने बाल केंद्रित शिक्षा में बताया था, ठीक सेम टू सेम है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं थोड़ा सा। प्रगतिशील शिक्षा के प्रकार क्या हैं? तो प्रगतिशील शिक्षा के कुछ प्रकार हैं। तो सबसे पहले है मोंटेसरी विधि से संबंधित है। मोंटेसरी विधि के जनक हैं मारिया मोंटेसरी, जो इटली की मनोवैज्ञानिक हैं। 3 से 7 वर्ष के बालक या फिर 4 से 7 वर्ष के बालकों पर इन्होंने प्रयोग किया था और इन्होंने पाया था कि बच्चे क्या है, स्वयं करके सीखते हैं। बालक क्या है, स्वयं करके सीखते हैं। इसमें बालकों का विश्लेषण, उनका पर्यवेक्षण किया जाता है। मोंटेसरी शिक्षा किसने दी है? इटली की मनोवैज्ञानिक है मारिया मोंटेसरी ने। 3 से 7 वर्ष के बालकों पर इन, इनका प्रयोग था। आप इसमें ये याद रखेंगे कि मोंटेसरी जो शिक्षा है इसमें बालक क्या है, स्वयं सीखते हैं, स्वयं करके सीखते हैं। दूसरी शिक्षा है मानवतावादी शिक्षा। मानवतावादी शिक्षा में क्या होता है, इसका तो मानवतावादी शिक्षा में क्या होता है, बच्चा सामाजिक अंत्यक्रिया करके सीखता है। याद रखेंगे सामाजिक अंत्यक्रिया करके किस शिक्षा पद्धति में सीखता है बालक, मानवतावादी शिक्षा शिक्षा में, ठीक है, सामाजिक सामाजिक अंत्यक्रिया याद रखेंगे, सामाजिक अंत्यक्रिया।
और मोन्टेसरी शिक्षा में क्या था? बालक स्वयं करके सीखता है। मानवतावादी शिक्षा में क्या है? बालक सामाजिक अंत्यक्रिया करके सीखता है। संरचनावादी शिक्षा किस पर बल देती है? तो संरचनावादी शिक्षा है वो आधारित है सृजनात्मकता पर, क्रिएटिविटी पर। याद रखेंगे, क्रिएटिविटी पर आधारित है संरचना संरचनावादी शिक्षा, ठीक है। तो सबसे पहले इन तीनों जो शिक्षा प्रगतिशील प्रगतिशील शिक्षा के प्रकार हैं, इनका आप याद रखेंगे। मोन्टेसरी विधि है स्वयं करके सीखने पर, मानवतावादी शिक्षा है सामाजिक अंत्यक्रिया से बालक सीखता है, संरचनावादी शिक्षा है सृजनात्मकता पर आधारित है, जिसमें बालक क्या है, सृजनात्मक क्रिएटिविटी पर बालक के बल दिया जाता है। तो बस इतना याद रखेंगे, ज़्यादा नहीं है। इससे पिछली परीक्षाओं में किस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं उन पर ज़्यादा डिस्कस करेंगे हम, ठीक है। ये जो चैप्टर ऐसा है कि इससे इजी प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। तो प्रगतिशील जो शिक्षा है, प्रोग्रेसिव एजुकेशन, इसके विकास में योगदान देने वाले कुछ मनोवैज्ञानिक सिद्धांत हैं। तो सबसे पहला है इसमें मस्तिष्क एवं बुद्धि। तो बालक क्या है, मस्तिष्क एवं बुद्धि से अपना कार्य करता है और अपनी सभी सामाजिक समस्याओं का निदान किससे करता है, अपनी बुद्धि से। तो प्रगतिशील शिक्षा में ये एक सिद्धांत है, उसके विकास में एक योगदान है, ठीक है। बालक की प्रगतिशील शिक्षा के विकास में, प्रगतिशील शिक्षा का विकास कब होगा, तब उसका मस्तिष्क और बुद्धि ठीक तरह से काम करेगा। दूसरा है उसका ज्ञान। तो देखिए ज्ञान ऐसे नहीं आता, ज्ञान की एक प्रोसेस है। सबसे पहले बालक क्या करता है, कर्म। कर्म से क्या मिलता है उसको, अनुभव। सबसे पहले बालक करता है कर्म, कर्म से मिलता है उसको अनुभव और अनुभव से आता है उसको ज्ञान, ठीक है। याद रखेंगे, सबसे पहले बालक क्या करता है, कर्म, कर्म से मिलता है उसको अनुभव, अनुभव से मिलता है उसको ज्ञान, ठीक है। और ये भी प्रगतिशील शिक्षा के विकास में योगदान देता है ज्ञान। मौलिक प्रवृत्तियां, जो बालक की मौलिक प्रवृत्तियां हैं वो भी प्रगतिशील शिक्षा के विकास में योगदान देती हैं। इसके अलावा बालक जो चिंतन है, जब बालक चिंतन करता है तो ये भी प्रगतिशील शिक्षा के विकास में योगदान देता है, ठीक है। चिंतन कब कब करता है बालक, तो किसी भी, देखिए जब कोई भी व्यक्ति है चिंतन नहीं करेगा जब तक सारी चीजें अच्छे से चल रही हों। किसी भी कार्य में अगर उसको बाधा आ जाती है, किसी भी कार्य में उसको बाधा आ जाती है तो बालक क्या है या फिर कोई भी व्यक्ति क्या है, चिंतन प्रारंभ कर देता है। तो जब व्यक्ति या बालक चिंतन प्रारंभ करता है तो ये भी एक प्रगतिशील शिक्षा के विकास में एक योगदान प्रदान करता है, ठीक है। तो ये कुछ प्रगतिशील शिक्षा के विकास में योगदान देने वाले मनोवैज्ञानिक तत्व या फिर मनोवैज्ञानिक सिद्धांत हैं, इनको भी आप याद रखिएगा। तो प्रगतिशील शिक्षा केवल इतना ही है दोस्तों। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे कुछ स्कीम्स को डिस्कस करेंगे, शिक्षा का सार्वभौमिकरण किस तरह से किया गया, कुछ स्कीम्स को हम डिस्कस करेंगे, जैसे मध्याह्न भोजन जो मिड डे मील वाली स्कीम है, सर्व शिक्षा अभियान है, तो इस तरह की कुछ स्कीम्स हैं बची हैं, उनको भी डिस्कस करेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।